PLAYGSMOST channel पर। तो अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आपसे निवेदन कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आज इस वीडियो में एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं। अगर आप मैट्रिक के एग्ज़ाम पास कर चुके हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही यूजफुल साबित होने वाला है। तो आज इस वीडियो में हम जिस बात करेंगे, आप पहले ही देख चुके हैं हमारे थंबनेल में कि मैट्रिक के बाद अगर आप इंटर में एडमिशन के लिए सोच रहे हैं तो इस पे मैं आज वीडियो बनाया हूँ। तो कब से अप्लाई होगा इंटर के लिए आपका एडमिशन जो किया जाएगा, तो कब से अप्लाई होगा और कैसे करना है, इन सारी बातों को हमारे इस वीडियो में देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और कमेंट करना ना भूलें। किसी तरह का परेशानी हो तो हमें कमेंट के द्वारा लिखें, हम उन परेशानियों को दूर करने के लिए भरपूर कोशिश करें, करेंगे। तो चलते हैं आज की वीडियो की ओर, जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण है।
तो आप अपने मोबाइल या क्रोम मोबाइल या डेस्कटॉप या लैपटॉप से भी भर सकते हैं। तो मैं अपने मोबाइल से आपको आज भर के दिखलाने वाला हूँ। तो आपके मोबाइल में जो भी हो, क्रोम या गूगल जो भी आपका है, वहाँ से आप खोल सकते हैं। ओपेरा हो या गूगल हो या क्रोम या यूसी ब्राउज़र जो हो भी, आप वहाँ जाकर वहाँ उसको खोल के यहाँ सर्च बार में टाइप करना है ओ एफ एस एस। करने के बाद आपको सर्च कर देना। जैसे सर्च करेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे आ जाएगा सेकेंड नंबर में O F S Bihar inter admission online form 2020। तो इस पर आपको क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करें करने के बाद इस तरह से आपके पास एक इंटरफेस खुल के आ जाएंगे। तो मैं इसको डेस्कटॉप साइड कर लेते हैं दोस्तों, ताकि आपको सारा चीज़ साफ साफ दिखाई दे। डेस्कटॉप साइड करने के बाद मैं आपको यहाँ दिखा दूँ, पो, पोस्ट टाइटल जो है Bihar inter eleventh admission online form 2020। Post जो ये अपडेट हुआ एक छः दो हज़ार बीस को तीन बजे तीन चालीस तीन बज के चालीस पी एम में हुआ है। तो यहाँ से आप देख short information Bihar school examination board, यहाँ पे आप देख सकते हैं Bihar school examination board B S E B is invited online application form for taking admission in intermediate eleventh class in science commerce and arts. तो ये साइंस कॉमर्स और आर्ट्स के लिए है। Stream for the academy session दो हज़ार बीस बीस through online facility system for student Bihar in all college of Bihar. Inter interest candidate read to the full notification before apply. तो आपको पूरा डिटेल पढ़ने के बाद अप्लाई करना है। तो इसके नीचे स्क्रॉल करते हुए ले जाना है दोस्तों। तो आप यहाँ से देख सकते हैं Bihar school examination board O F S S Bihar intermediate admission दो हज़ार session 2020-21। तो यहाँ पे आप और स्क्रॉल स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है। आप यहाँ देख सकते हैं एप्लीकेशन स्टार्टेड डेट। तो दोस्तों एप्लीकेशन स्टार्टेड दिया गया है वो अभी नहीं चालू हुआ है, इसीलिए यहाँ पे दिखा रहा है नोटिफाइड सुन, मतलब अभी नहीं चालू हुआ। जैसे ही चालू होगा यहाँ नोटिफाइड सुन जो लिखा रहा है यहाँ पे डेट हो जाएगा, डेट आ जाएगा किस तारीख से चालू होगा। और यहाँ पे सेकेंड नंबर जो है एप्लीकेशन लास्ट डेट, तो एप्लीकेशन लास्ट डेट भी अभी नहीं आया है। जब तक स्टार्टेड डेट ही नहीं आया तो लास्ट डेट तो आना नामुमकिन नामुमकिन ही है। तो जैसे ही आएंगे मैं आपको बता दूंगा। तो अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा के रखें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपके मोबाइल पे सबसे पहले आए और सबसे पहले आपको खबर पहुंचे। इसके बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी, तो इसका फ़ी जो लगने वाला है दोस्तों आपको टोटल फ़ी तीन सौ आपका कटने वाला है, तीन सौ कटने वाला है। तो तीन सौ आपको लगेगा इसको अप्लाई करने में। एक सौ जो रुपया है वो एप्लीकेशन फ़ी होता है और दो सौ रुपया जो कॉलेज और यूनिवर्सिटी का ये दो सौ रुपया आता है। और पेमेंट की बात करें तो कैसे ये पेमेंट आपका कटेगा, तो pay the application fee through debit card. तो दोस्तों आपका एटीएम कार्ड जो है उससे कर सकता है, या तो क्रेडिट कार्ड या तो ई चालान के द्वारा भी आप पेमेंट कटा सकते हैं। और इसके नीचे जाए तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो एलिजिबिलिटी कौन इसको भर सकते हैं, द स्टू आप यहाँ पे देख सकते हैं कौन सा विद्यार्थी एलेवेंथ में अप्लाई कर सकते हैं। जो है जो विद्यार्थी टेंथ में पास हुए हैं वही अप्लाई कर सकते हैं, फेल वाले विद्यार्थी नहीं कर सकते हैं। यहाँ जो लिख दिया है the student who have passed the matriculation examination और टेंथ क्लास, तो टेंथ क्लास पास होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप इसको भर सकते हैं। साथ ही साथ ये Bihar school examination board होना चाहिए, सेंट्रल बोर्ड बोर्ड होना चाहिए और इंडियन सर्टिफाइड बोर्ड होना चाहिए और एनी स्टेट बोर्ड भी एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। तो कोई बिहार का, भारत का किसी भी बिहार का तो होना चाहिए और अदर का स्टेट का भी भर सक अप्लाई वो कर सकता है एडमिशन के लिए। तो how to apply, तो अप्लाई करें कैसे, तो आप यहाँ देख सकते हैं before apply online keep the following. तो कहता है कि अप्लाई करने से पहले आपको इसको ये जानकारी आपके पास होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो अभी तक मैं बता दूं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को दबा दें। जैसे ही कोई नोटिस आएगा मैं वीडियो बना के आपके पास जल्द से जल्द आपको जानकारी देने की कोशिश करता रहता हूं। तो आप देख, आपके पास अप्लाई करने के लिए सबसे एक वैलिड ईमेल आईडी होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद एक मोबाइल नंबर भी मस्ट होना, ये दोनों आपके पास होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप भर सकते हैं। और उसके अलावा मार्कशीट, मार्कशीट भी आपके पास होना ज़रूरी है और एक good quality recent scan photo, एक आपके पास फ़ोटो होना चाहिए जो कि बहुत ही हाल का ही खींचा होना चाहिए।
ये सारा चीज़ होने के बाद आप सरकारी जो वेबसाइट है W W O F S S Bihar dot in पर जाकर वहाँ ये सर्च करके आप इसका online apply कर सकते हैं और कॉलेज और स्कूल से। तो step two fill C A F. तो मैं आपको अब बताऊंगा कि क्या क्या करना है, कैसे कैसे करना है। फर्स्ट स्टेप जो है, प्रथम स्टेप जो है, उसमें आपको name of the board from which you have passed the tenth exam. तो आप सबसे पहले आपको भरना होगा अपने किस बोर्ड से पास किए हों, टेंथ टेंथ का जो पास किए हैं, दसवां जो पास किए हैं, किस स्कूल से, किस बोर्ड से किए हैं, बिहार बोर्ड है या C B S E board है, जो भी बोर्ड है उस बोर्ड का नाम लिखना है। फिल the years, उसके बाद कौन से साल में आप पास किए हैं। उसके बाद and roll number is in admit card, तो उसके बाद आपको रोल नंबर भी डालना है जो कि आपके एडमिट कार्ड पे डाला हुआ है। सेकेंड स्टेप की बात करें तो सेकेंड स्टेप में दोस्तों दिया गया है detail of mark secure in tenth board exam. तो आपके पास मार्क्स, आपका जो मार्कशीट है उसमें मार्क दिया गया है, कितना मार्क्स आया है सिक्योर आपको डाल उतना ही डालना है। थर्ड की बात करें तो इसमें record of education institute last attended for which you have passed tenth exam. उसके बाद आपके पास एक जिस इंस्टीट्यूट से आप दसवां पास किए हैं वहाँ से आपके पास एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, आपका रिकॉर्ड की ये आप यहाँ से पास करके आगे इंटर में एडमिशन कराने जा रहे हैं, वो आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। उसके बाद करें तो फाइव स्टेप जो है दोस्तों, पर्सनल डिटेल, आपका सारा पर्सनल डिटेल, आपका नाम, पिता का नाम, घर, पूरा एड्रेस आपको देना पड़ेगा। और फोर में और फाइव में भी एड्रेस ऑफ कॉरपोरेशन, आपका एड्रेस पूरा होना चाहिए। और सिक्स की बात करें रिजर्वेशन डिटेल, तो आप अगर कोटा से आते हैं, किसी भी रिजर्वेशन कोटा से आते हैं तो वो भी आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। जिस जाति से आते हैं, O B C, S T, S C, B C जो भी आते हैं वो उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना अति आवश्यक है। और ये सेवन जो है, सेवन स्टेप जो है वो please fill the option of the college stream in which you want to get admission. तो सेवन नंबर में करा कि आप किस कॉलेज में एडमिशन करना चाहते हैं और कौन सा विषय लेना चाहते हैं, इसका चॉइस करके आप इसमें भरना है। वन टू आप चाहते हैं किस कॉलेज में और किस कॉलेज में चाहते हैं और कौन सा विषय लेना चाहते हैं, ये आपको फिलअप करना है सेवन नंबर। और एट की बात करें तो फिर finally click on long button titled as click here to deposit application fee. तो इसके बाद आपको एप्लीकेशन फ़ी जमा करना है।
एट एट नंबर में। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस, तो इसके इस सारा चीज़ भरने के बाद आपका सिलेक्शन दोस्तों कैसे होगा, तो आपका तो फॉर्म अप्लाई करने के बाद कैसे सिलेक्शन आपका किया जाएगा, तो मैं बता दूं सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। यहाँ selection of the student will be done based on the total marks. तो आपका जो सिलेक्शन दोस्तों होने वाला है तो वो होने वाला है टोटल मार्क्स को आपका देख कर कि आपके जो मैट्रिक में टोटल मार्क्स है आपका कितना आया हुआ है। जिस विद्यार्थी का मार्क्स सबसे ज़्यादा है सबसे पहले उस विद्यार्थी का एडमिशन लिया जाएगा, उसके बाद जो कम है उसके सेकेंड में लिया जाएगा। लिस्ट निकलता है, अब मैं बता दूंगा जब फॉर्म अप्लाई होगा तो आप वहाँ उस समय मैं और एक वीडियो बना के आपको बतला दूंगा, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रखें। तो टोटल मार्क्स के द्वारा आपका एडमिशन लिया जाएगा। Option in the qualification board examination, तो आप अधिक जानकारी के लिए कॉन्टैक्ट नंबर भी आपका Bihar स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा दिया गया है, आप इससे भी यहाँ पे जाके कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि अप्लाई ऑनलाइन, जैसे ही डेट चालू होगा अप्लाई ऑनलाइन या कम कमिंग सुन दिखा रहा है, तो यहाँ पे क्लिक here लिखाने लगेगा और जैसे क्लिक here लिखाने लगेंगे तो इस पर क्लिक यहाँ आकर क्लिक करने के बाद वो फॉर्म खुल यहाँ अप्लाई ऑनलाइन कम सुन जो दिखा रहा है, यहाँ पे क्लिक here लिखाएगा और जैसे ही क्लिक करेंगे फॉर्म आपके निकल, जैसे कि डाउनलोड नोटिफिकेशन आप यहाँ क्लिक here लिखा है उसी तरह यहाँ भी क्लिक here लिखाएगा। तो यहाँ पे इसके नीचे और जाएंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे आकर भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था महत्वपूर्ण जानकारी है। तो अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखे हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा के रखें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करेंगे आपके मोबाइल स्क्रीन पर सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
शेयर करें। तो यह वीडियो आपको कैसा लगे हमें कमेंट के द्वारा ज़रूर लिखें और पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर करें। तो मिलते हैं इसी शुभकामना के साथ कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।